दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय सीईओ Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। दोस्तों, स्टील बाजार हमेशा से ही रहस्यमय रहा है और मुझे बताते हुए बहुत हर्ष होता है कि आप लोग जो हमारे चैनल को लगातार देखते हैं, हमने 10 में से 8 बार स्टील यानी लोहा बाजार की अग्रिम विश्लेषण आपको सत्य साबित होता देखा गया है। तेजी आने से पहले तेजी और मंदी आने से पहले हमने आपको मंदी बताया है। मंदी आने के बाद मंदी के 50 कारण और तेजी आने के बाद तेजी के 50 कारण हमने कभी आपको इंडिकेट नहीं किए हैं। दोस्तों, आज 9 मई सन 2023 स्टील बाजार में आने वाले 3 से 5 दिन महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। आज लोहा बाजार के अंदर चारों तरफ तेजी का माहौल रहा। मंडी गोविंदगढ़ के अंदर एमएस इनगट के भाव में चार सौ रुपये की अच्छी तेजी दर्ज हुई है, सैंतालीस हज़ार के भाव देखे गए, जबकि अहमदाबाद के अंदर छियालीस हज़ार दो सौ और भावनगर के अंदर छियालीस हज़ार के भाव थे, यहाँ छः सौ रुपये की तेज़ी थी। दुर्गापुर के अंदर तीन सौ की तेज़ी, तियालीस दो सौ और, और गोवा के अंदर कोई परिवर्तन नया नहीं रहा, पैंतालीस एक सौ के भाव रहे। हिमाचल के अंदर भी छियालीस हज़ार के भाव थे, यहाँ पे चार सौ की तेज़ी रही और इंदौर के अंदर तीन सौ रुपये की तेज़ी के साथ छियालीस हज़ार पे बंद हुए। जयपुर के अंदर पाँच सौ की अच्छी तेज़ी थी, छियालीस हज़ार तीन सौ के भाव। जम्मू के अंदर भी चार सौ की तेज़ी थी, सैंतालीस हज़ार के भाव। इसके साथ साथ लुधियाना के अंदर छियालीस हज़ार के भाव, चार सौ की तेज़ी। लुधियाना के अंदर के साथ साथ मुजफ्फरनगर के अंदर भी छियालीस हज़ार सात सौ, यहाँ सौ की तेज़ी देखी गई। मुंबई छियालीस पाँच सौ के भाव थे। रायगढ़ के अंदर चार सौ की तेज़ी, तियालीस हज़ार के भाव। रायपुर चौवालीस हज़ार चार सौ की तेज़ी। इनगट के साथ साथ पुराने लोहे में भी आज अच्छी तेज़ी दर्ज हुई। मंडी आ, मंडी के अंदर ओल्ड स्क्रैप के भाव चार सौ रुपये बढ़कर छत्तीस हज़ार चार सौ और दुर्गापुर के अंदर तीन सौ रुपये की यहाँ गिरावट थी। लुधियाना के अंदर पुराना लोहा अच्छा चला और वो चार सौ की तेज़ी के साथ चाल चालीस हज़ार नौ सौ पे बंद हुआ। एम एस ब्लेड भी पीछे नहीं रहा, उसने भी लोहा मंडी के अंदर तेज़ी दर्ज हो रही है चारों तरफ। मंडी गोविंदगढ़ में चार सौ की तेज़ी, सैंतालीस हज़ार एक सौ के भाव रहे। दुर्गापुर के अंदर तीन सौ तेज़ी, इंदौर में तीन सौ तेज़ी, जयपुर में एम एस ब्लेड के शानदार तेज़ी दर्ज होकर छियालीस हज़ार छः सौ रुपये बढ़ गए पे हो गया। कोलकाता के अंदर तीन सौ की तेज़ी है, चौवालीस चार सौ और लुधियाना छियालीस चार सौ, चार सौ की तेज़ी। मुजफ्फरनगर सैंतालीस एक सौ, सौ की तेज़ी। दोस्तों, आने वाले तीन से पाँच दिन बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं लोहा बाजार के लिए। याद रखिएगा, लोहा बाजार कैश का बाजार है, लेकिन और लोहा लोहे के दिल वालों का है। जो सही समय पे माल खरीद लेते हैं और सही समय पे माल बेच लेते हैं, वही इस बाजार में मुनाफा कमाते हैं। और देश का पहला चैनल है जो आपको अग्रिम विश्लेषण देता है, लोहे की तेजी मंदी का विश्लेषण देता है और वो सत्य भी साबित होता है। दोस्तों, आपने बहुत प्यार हमारे इस चैनल को दिया है, मैं हृदय से शुक्रिया अदा करता हूँ। All the very best, good luck, happy trading.